हलो फ्रेंड्स आप आईएस डेली इस्टाइटिक MSQ डिसकसन सीरीज में आपका स्वागत है हम आज अपने डिसकसन में भारते राजविवस्था के कुछ महत्तपुन प्रस्न और उससे जुड़े हुए जानकारियों पर विचार करेंगे चलिए हम आज का अपना डिसकसन सुरू करते हैं हमारे डिसकसन का पहला प्रस्न क्या कहता है निमलिखित कथनों पर विचार करें ये जानकारी बिलकुल सही है भारत समविधान के अंतरकत भाग दो में अनुछेद 5 से लेकर 11 के बीच नागरिकता से सम्मधित प्रावधान किये गये हैं इन अनुछेदों पर किसी भी प्रकार का संसोधन किया जाना नागरिकता से सम्मधित कोई भी नया प्रावधान जोड जाने का अधिकार भारतिय संसद को दिया गया है यानि कि पहला कथन बिलकुल सही है हलांकि संसद के द्वारा नागरिक्ता के मामलों में किया गया कोई भी संसोधन संसोधन के रूप में नहीं गिना जाता क्योंकि ये साधारन बहुमत से किया जाता है तो इसे आप ध्यान में रखेंगे दूसरा कतन क्या करता है भारत में केवल जन्म से नागरिक ही राष्ट्रपती के पद के लिए योग्य होता है ये गलत है क्यों फ्रेंड्स क्योंकि भारत्य संबिधान के अंतरगत किसी भी प्रकार का ऐसी योग्यता भारत के राष्ट्रपती बनने के लिए नहीं रखे गई है उसमें बस यही लिखा गया है कि भारत के राश्ट्रपती होने के लिए विक्ति को भारत का नागरिक होना चाहिए चाहे वो जन्म से भारत का नागरिक हो या फिर प्राकृती करन के माध्यम से उसे भारत का नागरिकता दिया गया हो तो इसे आप ध्यान रखेंगे लेकिन जो अमेरिका है वहां के रास्ट्रपती होने के लिए वहां जर्म से नागरिक विक्ती ही रास्ट्रपती के पद पर आसीन हो सकता है किसी दूसरे तरीके से यदि कोई विक्ति अमेरिका का राष्ट्रपती बना हो तो उसे अमेरिका के राष्ट्रपती के रूप में आसिन होने नहीं दिया जाएगा तो इसे आप ध्यान में रखेंगे तीसरा कतन करता है संविधान केवल भारत के नागरिकों को सैक्षनिक और सांस्क्रितिक अधिकार प्रादान करता है विदेशी को नहीं ये बिल्कुर सही है आप जानते हैं कि भारते नागरिकों को कुछ अधिकार जैसे कि अनुछेद 15, 16, 19, 29 और 30 ये अधिकार केवल और के विदेशियों को नहीं दिया गया है यानि कि हम बात करें इस question के answer का तो option C इसका सही answer होगा क्यूंकि पहला और तीसरा सही है दूसरा गलत है। रोजगार के मामलों में समानता की बात की गई है हलाकि इसमें कुछ अपवाद भी जोड़े गए हैं। उसी प्रकार से अनुचेद 19 लोगों को अपने आपको अभिव्यक्त करने विधान सभा, संग, आंदोलन, निवास, पेसा, इत्यादी का अधिकार देता है। भारते नागरिकों को हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे ही अधिकार हैं जैसे कि लोगसभा और राज्य विधान सभा के चुनाओ में मददान करने का अधिकार केवल भारते नागरिकों को है। इन ही चुनाओ में सदस्यता के रूप में चुनाओ लड़ने का अधिकार भी भारते नागरिकों को दिया गया है। किसी भी प्रकार का सरकारी पद चाहे वो रास्टपती का पद हो या फिर एटोनी जनरल महा अधिवेक्ता उच नियालय या फिर सुप्रीम कोट के अंतरगत जो नियाधिस नियुक्त किये जाते हैं उन पर आसीन होने का अधिकार भी केवल और केवल भारते नागरिकों को दिया गया है तो आप इन सारी बातों को ध्यान में रखेंगे हमारे डिसकसन का दूसरा प्रस्ण क्या कहता है निमलिखित कथनों पर विचार करें तीन कथन दिये गये हैं आपको गलत कथन की पहचान करनी है पहला कथन कहता है भारत में तैनात विदेसी राजनईकों के ब पर पहर प्रकार से यदि कोई विदेसी विख्ती है जो भारत जेलों में बंध है तो उस विख्ती के बच्चों को भी यदि वो भारत में जने जाते हैं तो उनको भी नागरिक्ता जन्म के आधार पर नहीं दी जाएगी हलांकि उनके बच्चे यदि चाहते हैं कि वो भारत के नागरिक बने तो जो प्रावधान किया गया है उनके आधार पर वो अपलाई कर सकते हैं उसके बाद निश्चित रूप से उनने यदि वो उस देश के हो जहां भारते नागरिकों को नागरिकता दी जाती हो और वो सभ या उसके माता-पिता में से कोई भी औविभाजित भारत में या ऐसे अन्य छेतर में पैदा हुआ था जो 26 जन्वरी 1950 के बाद से भारत का हिस्सा बन गया फ्रेंड्स इस कथन में यहां तक जितनी जारी सारी जानकारी लिखी गई है बिल्कुल सही है लेकिन भारते नागरिक माने जाने की जो समय सीमा थी वो 26 जन्वरी 1947 थी न की 26 जन्वरी 1950 इसलिए दूसरा कथन भी गलत हो जाता है तीसरा कथन क्या करता है भारत की नागरिकता प्राप्त करने वाले वेक्ती सभी वेक्तियों को भारत के नागरिक के रूप में पंजिकरित होने से पहले निष्ठा की शपत लेनी चाहिए ये बिल्कुर सही है क्योंकि फ्रेंड्स इस बात को लिखा गया है कि कोई भी वेक्तियों भारत का नागरिक बनना चाहता है तो उसे समविधान के सपत लेनी होगी समविधान में निष्ठा रखनी होगी इसके अलावा कुछ और प्रावधान है जिनको किये जाने की आउशेक्ता होती है हम आपसे सजिस्ट करेंगे कि निष्चित रूप से आप इसे एक बार गो थ्रू हो जाएं इसे देख लें यदि आपको याद है तो बहुत अच्छा हमारे डिसकसन का तीसरा प्रस्ण क्या करता है यदि किसी व्यक्ति के पास निमलिखित अरहताओं में से हैं तो केंदर सरकार किसी भी व्यक्ति को प्राकृति करण का प्रमान पत्र प्रदान कर सकती है यहाँ पर तीन कंडिशन दिये गए हैं जो हमारा पिछला क्वेश्चन था उसी से कनेक्ट होता हुआ ये तीसरा प्रस्ण है क्या करता है कि यदि उसे भारत नागरिक के रूप में प्राकृति करण के माध्यम से नागरिक बनाया जाएगा तो उसके लिए क्या कंडिशन ह पहला कहता है वह अच्छे आचरणों वाला हो ये बिलकुल सही है वो किसी भे प्रकार के आप्राधिक गदिविध्यों में संलिप्त ना हो तभी उस वेक्ति को भारत का नागरिक बनाया जाएगा ये पहली सर्थ है दूसरा कहता है उन्हें संबिधान के आठवी अनुसू नागरिक के अंतरगत जो 22 भासाएं लिखी गई है उनमें से यदि किसी एक भासा को वेक्ति जानता हो तो निश्चित रूप से उसे भारते नागरिक के रूप में स्विकार किया जा सकता है अगला कहता है उन्हें विज्ञान, दर्शन, कला, साहित्य, विश्शान्ति, मा मांदंड हैं जिनको सबसे पहले देखा जाता है भारत के नागरिकता स्विकार करने से पहले इस क्वेस्चन का अंसर ओप्सन डी होगा इसके अलावा जो अन्यसर्थ हैं उनमें ये है कि वो बेक्ति इस बात को वादा करे कि जिस दिन वो भारत का नागरिक बनेगा वर्तम इन सारे मामलों में एक बात जिसे आपको ध्यान रखना है अवैद प्रवासियों के मामले में ये किसी भी प्रकार से लागू नहीं होता है तो इसे भी आप ध्यान रखें हमारे डिसकसन का चौथा प्रस्ण क्या करता है निमलिखित में से कौन भारत समविधान की संग्य विशेष्टा नहीं है संग्य विशेष्टा नहीं है उसकी आपको पहचान करनी है सबसे पहले आपको यही जानना होगा कि संग्य विशेष्टा क्या होती है फ्रेंज संग्य विसेष्ता कहने का मतलब ये होता है कि एक ऐसा देश जहां पर दो अलग-लग इकाया हो एक केंदर के रूप में और दूसरा राज्य के रूप में दोनों के लिए अलग-लग शक्तियां हो और उन सारी सक्तियों को किसी विसेष चीज पर किसी विसेश पुस्तक पर लिखा गया हो तो ऐसे मामलों को संघिय विसेशता कहा जाता है इनमें यदि हम कुछ महत्तपून विसेशताओं की बात करें तो फिर केंदर और राज्य के बीच अलग-अलग सरकारें होनी चाहिए इन सरकारों के बीच सक्तियों का बटवारा होना चाहिए जो कि लिखित रूप में हो संविधान की सरोचता होनी चाहिए और एक स्वतंत्र न्यायाली विवस्ता होनी चाहिए तो वो संघिय विसेशता माना जाता है अब हम देखते हैं कि यहाँ पर कौन सी कौन सी वो विसेशता है जो संघिय विसेशता नहीं है पहला करता है संविधान का लिखित सरूप जो आसानी से संसोधन योग्य नहीं है यह बिल्कुल सही है क्यों friends क्यूंकि यदि संविधान में आसानी से संसोधन किया जाएगा तो केंदर सरकार ही या तो राज्य सरकार ही संसोधन कर लेगी और अपने हक का प्रावधान कर लेगी और यदि ऐसा होता है तो वो संघ्य विशेष्टा नहीं होगी लेकिन यदि लिखित रूप से संविधान हो और वहाँ आसानी से संसोधन न किया जा रहा हो संसोधन किये जाने के लिए राज्यों का भी समर्थन आउसिक हो तो उस मामले में हम कर सकते हैं कि यह विशेष्टा संघ्य विशेष्टा है यानि कि इस question के answer के रूप में आप पह ले तीसरे और चौथे को आप eliminate कर दीजे आप answer तक पहुच जाएंगे लेकिन फिर भी हम दूसरे कथन को देखते हैं दूसरा कथन कहता है राज्य में सभी राज्यों का सम्मान प्रतिनिधित्व ऐसा नहीं है राज्यों के प्रतिनिधित्व की बात राज्यसभा में जनसं जनसंख्या का प्रतिनिधित्व किया जाए हर राज्य के निश्चित जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करने के लिए राज्यसभा का प्रावधान किया गया था नकि संग्य विसेस्ता के लिए तो इसे आप ध्यान रखें तीसरा कहता है राज्यसरकारें केंदर से अधिकार प्रकार ताप्त करती हैं ये गलत है क्योंकि राज्य सरकारों को जो अधिकार दिया गया है वो संविधान के द्वारा दिया गया है ना कि किंद्र सरकार के द्वारा उसे किसी भी प्रकार का अधिकार दिया गया है तो दूसरा और तीसरा दोनों का दोनों गलत है संविधान क कि संख्य विसेस्ता से इनका कोई लेना देना नहीं, इसलिए option B इसका सही answer होगा, तो आप इसे ध्यान में रखेंगे, हमारे discussion का पाच्वा और अंतिम प्रस्ण क्या कहता है, विधान परिशत के चुनाओ के तरीके के बारे में निमलखित कथनों पर विचार करें, तीन कथन दिये गए हैं, आपको गलत कथन की पहचान करनी हैं, किसके बारे में? विधान परिशत के चुनाओ के बारे में, पहला कहता है, दो बटे तीन सदश्य, अस्थानी निकायों के सदश्यों द्वारा चुने जाते हैं, जैसे नगरपाली का जीला बोर्ड इत्यादी, फ्रें अस्थानी निकायों से किया जाता है, तो आप याद रखेंगे, अस्थानी निकायों से विधान परिशत के लिए कितने लोगों को चुना जाता है, एक तिहाई सदश्यों को चुना जाता है, इसलिए पहला गलत है, दूसरा करता है, दो तिहाई सदश्य, राज्य विधान सभा के सदस्यों द्वारा उन व्यक्तियों में से चुने जाते हैं जो विधान सभा के सदस्य नहीं है ये भी गलत है क्योंकि राज्य विधान सभा के द्वारा जिन सदस्यों को चुना जाता है उनकी संख्या विधान परिशद में एक तिहाई है तो इसे भी आप ध्यान चुने जाते हैं ये बिल्कुल सही है क्यूंकि जो अलग-अलग हिस्सेदारी रखी गई है विधान परिशत में उसमें से ऐसे सदस्य जो कम से कम इसनातक पूरा कर चुके हो और तीन साल हो चुका हो उन लोगों को विधान परिशत के अंतरगत जगह दी जाती है उनकी संख् कुल संख्या का एक बटे बारवा होता है यानि कि इस question के हिसाब से हम देखें तो गलत कथन पूछा गया था पहला इसका आंसर होगा option A इसका आंसर होगा क्यूंकि तीसरा कथन सही है अनुछेद 171 के अंतरगत इन बातों का प्रावधान किया गया है जिसमें एक तिहाई स सदस्य अस्थानिय निकायों से चुने जाते हैं एक तिहाई सदस्य विधान सभा के सदस्यों के द्वारा चुने जाते हैं एक बटे बारवा सदस्य जो होता है वो ऐसे होते हैं जिन्हों ने ग्रेजुशन पूरी पूरा कर लिया हो और वो उस राज्य के विधान सभा के छेत्र से संबंधित हो और कम से कम तीन साल की समय उनका गरेजुशन पूरा किया हुआ हो जाना चाहिए इसी प्रकार से एक बटे बार्वा सदस्य जो होते हैं वो तीन वर्स से हाइइ-स्कूल के मामलों के जानकार हों हाई इस्कूल के मामलों से संबंधित हो तो उनको चुना जाता है और एक बटे छे सदस्य जो होते हैं उनको राज्यपाल के द्वारा कुछ विशेश छेत्र जैसे की साहित्य, कला, सहकारिता, विज्ञान और समाज सिवा से चुना जाता है एक अन्य बाद इससे संबंधित जिसे आपको याद रखना है कि इन सदस्यों का चैन अनुपातिक प्रतिनरित्व प्रणाली के आधार पर एकल, संक्रमणिय, गुप्त मतदान प्रणाली के मात्धम से किया जाता है तो आप इसे भी ध्यान रखेंगे, बहुत बार प्रस्न पूछा गया है तो फ्रेंड्स, यह हमारा आज का डिसकुसन था, हम अपने आज के डिसकुसन को यहीं रोकते हैं आप हमारे साथ बने रहे, थाइंक यू, थाइंक यू वेरी मच